कि विडियो कप आज का वीडियो काफी ज़्याधा वाला है क्लावर करेंगे ओर एक डंक बीटल टेम करेंगे तो काफी कुछ मसा आने वाला है तो फटाफ्टिक से हम चीजे इकटा कर चुके हैं तो हमें क्लेवर करने के लिए चाहिए कुछ बग रेपली का थोड़ा पर स्टेमिलेंट क्योंकि उधर टाइटन वी होता है और आर्नी ओ तो रहते यह अरुनिक भी रहता है काभी सारे रहते हैं और थोड़ा सा पानी क्योंकि स्टेमिलेंट वाद पानी तो चाहिए फू पूड और वहां पर बैट भी लगा कि आएंगे तो बैट का भी सामान रख लेते हैं सभी लोग वीजिए देखते हो आपको मज़े भी आते हो लाइक भी करते हो लेकिन ये क्या है क्या है भाई इतना गंदा रिस्पॉंस सब्सक्राइब करो यार सब्सक्राइब करने के पाई से थोड़ी ना लगते हैं कौन ही लोग कहां से आते हैं मैं आप लोगों करेता हूं कि नेक्स्ट वीडियो जो कि कल आने वाला है तब तक आप इसमें से कितने ज्यादा परशेंट बढ़ाते हो ठीक है हां तो भाई जैसा कि आप लोगों ने देखा है कि हमारा सब्सक्राइब रेश्यों बहुत ही खराब है तो फटापट से सब्सक्राइब कर देना और चलिए बहुत देरी हो गई है और फटाइक से वीडियो स्टाट करते और ज्यादा टाइम गरवात कि तो लेस्ट गू हम आ चुके हैं क्लेवर केप के पास एकदम स्टाट में तो आप सभी लोगों को इसकी लोकेशन तो पता ही होगी नहीं पता हो तो बता दो भाई यह है लावा मांटेन के पास में तो यहां पर हमने काफे सारा सामान लेकिया आ गए हैं हम हेलमेट लगा लेते हैं पहले सब्सक्राइब करने में और पॉटेंडश्ट भी मिल गया है काफी सारा माल तो काफी मिल गया भी फटक से लगा लेते हैं और चलते हैं अंदर और बहुत होता है सब का होता होगा मेरा साइज ज्यादा होता है थोड़ा सब अच्छा चलो ठीक है हमने अपर इस बैग रेप सब्सक्राइब करके बाहर आना पड़ेगा नहीं तो बैसे भी कहीं मर जाएंगे कहां चलेगा सारे चलो यह आया तो यह बिच्चु बिच्चु तो आपको काटेंगे स्कॉर्पियन वगिर आपको काटेंगे विल्कुल क्योंकि इन पर बग रपली का काम नहीं करता है बंग्चरीणश्स मोरत होने पर जाग जाएगा अबर यह जागेगा जबसे भीले निकल जाएंगे मस्त मैं अपने देंजे से ईरी मेटलसओरोस का इनप्लैंट लायन तो उसको भी रिवाइब करने वाले हैं जाए है है टैम के भी और परशुट भी कम्प्रिट करेंगे सारे के सारे क्यूंकि आर्क वाइल में भाई परशुट बहुत है बैट ज्यादा होगी है थोड़ा सा खाली करना पड़ेगा चलो तो यह है लेवल 10 का तो इसी को टैम कल देते हैं ज्यादा पास जाना दिक्कत हो जाएगी ओ साही है भाई 96 हो गया भाई देखो मैं यहाद पर लेवल 10 का इसलिए टैम कर रहा हूं क्यूंकि इससे ज्यादा का इस सर्वर में मिलने वाला है नहीं तो इसी का करते हैं इसको मस्त पॉटेंड वटेंड खिलाएंगे और लेवल अप कर लेंगे ठीक है कोई दिक्कत है नहीं पॉटेंड अपने पास बड़ी है भाई 300-400 हुए तो आपको पदा एक नहीं मऔर करने की जो नएट रिए उसके बारे में क्यूंकि उससे मैंने आज ही करीबन 100 से जाधा अबर कड़ेक्ट करें तो उसके बारे मिआपको पता तो ठीक यह देखिए 307 एमबर है मेरे पास पता हो ठीक है नहीं तो कमेंट करते हैं बता देंगे गई तो यह हमारा टैम हो गया और इसका बैट काफी कम है तो इसको हम कॉलर पहना देते हैं और यह बखल में जो कड़ा पहले इसको निप्टा देते हैं निपट निकल पहली पूरसत में और मुझे यही लग रहा था कि यह बैट नहीं उठा पाएगा इसका बैट काफी कम है और अभी मैं कंसोल से इसका लेवल अप नहीं करना चाहरा हूं क्योंकि बाद में पोटेंट से इसका लेवल अप करना बहुत महिंगा पड़ेगा अपन होगे तो अब हम चलते हैं डंग मीट्रल को देखते हैं डंग मीट्रल मिलेगा तुसको टैम करेएगे पीछे से कोई हात हुने नहीं नहीं है मिला है चलो टायटन अंपन वेग Где स्वाट कि ओए तुम के मूल एकुछ तो जाज तू भूबनाशन दो और में समय सकत्तgruppy जूतर अ defensive को Gram देला जाख to pan सब को मारेगा तेरा भाई सब को मारेगा एक एक से ऐक मेधिशरस थो है कर अभी तेरा ताइम होने का के बैसे तो कुछ काम में आता नहीं मेधिश काम में ऐता नहीं ज्यादा कुछ काम में आता नहीं वाइस कमेंट करके बताना कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चीए कापि सारे डाइनोस हमारे पास इंप्लांट पड़े हैं सब के सब को रिकॉल कर लू और उन पे एक वीडियो बना लू यह हम पहुंच चुके हैं हाट इफक्ट के पास में या फिर मैं परशूट वगएरा कम्प्लिट करूँ और उस पर वीडियो बनाओ या फिर मैं हंटर केव और लावा केव करूँ अभी स्कॉयलाट वीग बची हुई है तो उसमें हम बैड वगएरा लगाएं या परशूट कम्प्लिट करें अभी काट खाया वे पॉज़न चड़ गया चली स्टिमिलेंट खावट अबट तो मुझे कमेंट करके नीचे बताना गाईस और प्लिज यार सब्सक्राइब रेशो कल तक कर देना या भाई अब यह डंग बिटेल है यहां पर चलो ठीक है पहले इसलिए थोड़ा सपा कर लेता है सब को क्लेर कर देता है इसके बाद में हम बिटेल को आरा हम से टाइम करेंगे इजी पीजी तो यह कितने का है अब यह सिर्फ लेवल दो का है और यह लेवल नाइन का है चलो लेवल लाइन वाले कोई टेम कर लेता है और यह तो इसको टैम करना बहुत ही इजी है आपको बस पूप रखनी है शुतिक मम खिलाना एक होर हो गया एक ही पूप में हो गया चलो ठीक है इसका मैं थोड़ा से लेबल अब कर लेता है यहां पर लेकिन अभी मैं फर्स्ट टाइम आया हूं के मैं तो कंसोल काम नहीं करत अब लिक्त वाली बात नहीं है अब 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 क्लियर करके बैड वगरा लगा लेते हैं अब यह इसको लगनी रहे उदर खड़ा आता है अब आजा अचल निकल अब यहां पर बैड वगरा लगा लेते हैं थोड़सा बजल भी खाली कर लेते हैं कहां लगा हूं इधर के साइड लगाता हूं अब तक बाद में इंप्लांट लेने में ओ सरी आठिफेक्ट लेने में दिक्कत ना यह इसी जगह लगाना पड़ेगा अगर यह पर लगेगा तो अच्छा है हां चलो लग रहा है जितना ज्यादा पास में होच लगे उतना ज्यादा पास में लगाएंगे ताकि यहां पर क्या है अभी क्रीचर बहुत हो जाते हैं तो रिक्कत होती है अच्छा पास में लग रहा है जाए इतने करीब लगेगा नहीं चलो थोड़ा सा दूर लगाना पड़ा अपने मीबैड अब भाई सिंगल सर्वर में कहां से अनिमी बैड आ गया वे अपलाइन सर्वर में कौन सा अनिमी बैड लगा गया अच्छा आर्क का भी क्या लॉज लग जा ठीच यहां पर दई इसी पीजी लग यह अब गेड लगा देते डॉर फ्रेम इधर नहीं इधर नहीं क्या यह क्या सस्ते नसे भाई आर्क वालो क्या कर रहे हो यार सामने डूर फ्रेम नहीं लग रही है पहले डूर फ्रेम लगाना पड़ागा चलो ठीक है पहले डूर फ्रेम लगा देते हैं असके बाद में बॉल से लगा देते हैं फिर हमारा बैट लगा देते हैं इजी पीजी क्लेवर क्यार अच्छी है अभी ना गाइस एक ग्लिच चल रहा है कि आप किसी भी आर्टिफेक्ट कंटेनर को टच करोगे तो आपको इंबर मिल जाएंगे अभी देखना हम आटिफेक्ट के पास जाएंगे अब शायर है कि एमबर मिल जाएंगे अभी मेर पास 307 एंबर है देख सकते हो आप अब जाके देखते हैं मिलते हैं नहीं ओके बैड लाग चुका एजी पीजी अब जसको फैक दो कोई काम नहीं और बाद में इसको हम हम ट्रीब्ईट करेंगे तो टेला कोके ब्लाका क्रोगे थी एगयोरे ли एक हम यह कंप्लिट करेंगे देखिक का मिलता है एंब्सक्री और इम्यम्यन गा करता तो उसमें मिली थीTrut पिस्टल कि इसमें देखते हैं क्या मिलेगा कि यहीं से कर सकते हैं कि ऑके तो हमको यहां पर एंबर में मिल गाएगा इस चार एंबर मिल गाए हमारे 307 थे 311 हो चुके हैं को दिकत वाली बात है नहीं और यह हमारा डंग बीटल इसको यहीं पर छोड़ देते हैं इसको बाद में रिक्वेस्ट कर लेंगे कोई दिकत नहीं है लेवल दो का इसको क्या करेंगे अचिछो बाद में और टेम बने कर लेंगे वैसे हमारे लिए कि काफी को दिकत वाली बात नहीं है है और क्लेवर के अब करास्ता तो काफी इसलिए मैंने स्कूष एक्स्प्लें नहीं किया सिधा दोड़ता दोड़ता आ गया क्योंकि इसमें आपको सारे के सारे टर्न आते समय राइट एंड पर लेना है और जाते समय को यह हमारा अर्णियों इसके अल्ट कमने और पैसे पर है चलो इस पर कोई अटेक नहीं करेगा इसको अबलिक पर जाग पर रिक्वेस्ट करेंगे कि धर है रास्ता आते समय थोड़ा सा ना दिक्कत हो जाती है ध्यान भूल जाते हैं आते समय और कि धर जाना है सब वास्ते जैसे दिखते न तो जाते समय तो ठीक है वह दिक्कत नहीं और आपके वास्त हैलमेट नहीं हो तो एक मसाल बना जाए ना तॉच से क्या वीजी पीजी जा सको चलो ठीक है हम बाहर आ चुके है अब हम फटा फट से चल देते हैं अबलिक पे और इसको मारते हैं ट्रिब्यूट और देखते है क क्या मिल रहा है बैट्रिब्यूट में कुछ आउसम मिलता है या नहीं ठीक है तो फटावाट से अबलिक पे चल देते हैं कि ओके तो हम पहुंच चुके अबलिक पे कि और इसको मार देते हैं ट्रिब्यूट क्यों मिला भाई कि अच्छा दे दियो है ग्रावलिंग कुछ मिले हमें दस ठीक है चार तमरे पास पहले से थे हमें दस और मिल गए चलो ठीक है तो गाईस आयोब आपको इस वीडियो में मज़ा आया होगा थोड़ा सा भी मज़ा आया हो खुछ तो प्लिज यार लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना और अगर मज़े नहीं आया हो तो बताना भाई क्यों नहीं आये क्या चाहिए और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक प्लिज थोड़ा सा सजजेस्ट करना मेरे को तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक खिलिए टाटा वाई भाई सायोनारा घर रहे है खुश रहे है शुरक्षित रहे है बाई करोना का बहुत कहर चल रहा है तो बाई बाई मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में बाई मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और तक प्रण भाई अजाए वीडियो में और तक वाई भाई आए रहे हैं